नमस्ते ब्यारे बच्चों स्वागते हैं आपका रामरूप सर्मा चैनल पर और मैं हूँ रामरूप सर्मा और सबसे पहले तो आप सभी को आपके सभी नियरर डियरर को होली की बहुत-बहुत सुबकामना है एक चीज़ साथ की साथ बताना चाहता हूं सभी की आपने गाइडलाइन सुन रखे होंगी टीवी बे आप देखते होंगे अपनी हैल्थ का ध्यान रखें और सेफटी रखें सबसे बड़ी बात है और होली की बहुत-बहुत सुबकामन होगे sitting plan आपका अलग-अलग होगा पहले से की तरह से नहीं होगा इस वीडियो को यहां पर जो यह वीडियो है उसका डाइटल है फोर मापका यानिकि सेक्षन डी जो बड़ा सेक्षन है जो 30% पार्ट में आएगा सभी आपको सलाय देते होगा कि सेक्षन डी से स्टार्ट कर सकते हैं और मैं भी सलाय जैता हूं लेकिन जरूर इनिया से स्टार्ट करना सी से स्टार्ट कर सकते हैं मिक्स भी स्टार्ट कर सकते हैं वीडियो को बच्चे जादा से जादा बच्चों तक पहुंचाएं ताकि सब भी बच्चों को फायदा होना चाहिए और चैनल को जाद मेरा मानना है कि इस तरी के question या यह question आपको महाँ पर आ सकते हैं पहला question जो लिया है मैंने सबसे पहले state से लिया है mode और median निकलना यह observation दिया हुआ है बहुत simple question मैंने लिया हुआ है यहाँ पर दूसरा जो question है वह ने लिया है साथ इसलिए volume से conversion का question है यह question आपको 3 या 4 मार्व में आ सकता है एक solid block का length breadth height दी हुई है और इसको हमने melt करके request किया है एक hollow cylinder में ज्यान लखना है बच्चे hollow word यहाँ पर आ गया hollow आते ही आप अपने कान खड़े कर लो यानिकि आपको जो volume क्योंकि जो matter convert हुआ है वो matter convert हुआ है shape convert नहीं होई है तो यानिकि volume of cuboid जो होगा वो volume of metal in hollow cylinder होगा यानिकि L into B into x जो होगा वो equal to equal होगा यह पाई और h और r1 square plus minus r2 square के equal होगा यहाँ गलती नहीं कर देना सबसे बड़ी बात methodics में ज्यादा number लाने का तरीका खेवल और यह होता है कि exact question को बढ़ा जाए next question है वो है आपका application of technology से यानिकि height and distance से बहुत जरूरी है figure का 100% correct बनाना एक vertical tower है और यह जो tower है यहाँ पर figure की question में अगर figure गलत होती है तो 0 बास जा सकते है और अगर figure सही है और आपका बहुत आसान हो जाएगा यहाँ बहुत simple question लिया है लेकिन ध्यान लगना है simple question में जो twist मैंने दिया है वो angle पड़ दिया है यह angle बीटा है और यह angle alpha है फिर दो triangle ले प्रूव करने वाले question से धरे नहीं है तो और अच्छा होता है हमें answer पता होता है कहां की तरफ जाना है हमें तो इस question को दो triangle लेकर बहुत आसानी से प्रूव कर सकते हैं एक triangle से base निकार देते हैं और दूसरे triangle से हम base की value put कर देते हैं हाइट आ जाती है next question मैंने यहाँ पर लिया है यहाँ पर ध्यान से देख है तो त्रिणोमेट्री से लिया है त्रिणोमेट्री से फोर्म आपको पूसर आना ही आना ही या सब भी को आपको पता होगा और खास वर में जो हमारी basic identity है महांसे कुशन आना है मैंने कुशन लिया है कि इसको आपको प्रूव करना है अगर p की value आप सब्सक्राइब करें आपको याद हो गया गिवन आप लिख देंगे तो सब्सक्राइब करने की जरूरत नहीं है तो इसके बाद में मैंने जो कुशन लिया है यहां पर लिया है दो नंबर है एक नंबर को एक मालने दूसरे को भाई मालने उनका ratio 5 by 6 है अगर हम उन दोनों नंबर के numerator दोनों मैंसे 8 माइनस कर दें तो उनका ratio 4 by 5 हो जाएगा तो इस तरीके के question है जो आपको board exam में आ सकते है व करें साथ जरूर बढ़ने रहे हैं चैनल को subscribe करें thank you very much and all the